इसमें हमें क्या गिवन है y इक्वल टू 10x प्लस सेक एक्स और इसमें हमें प्रूब क्या करना है सेकंड डेरिगेटिव ओफ y इक्वल टू कोस एक्स डिवाइड बाइ 1 माइनस साइन एक्स का होल स्पेर ओके तो देखे हम फर्स्ट डेरिगेटिव कर लेते हैं डिवरन सेましょう y इक्वल क्या गिवन है में 10x لाुक्वल सेक्स तो y का डिफ्रेंचेट कर लेते हैं डिफ्रेंचेट से विक रिड्रेसपेक्ट टू एक्स ओके y का डिवेज़़एड डी आपोण डी एक्स एक्स 10x का derivative क्या होता है sec square x ओके plus sec x का derivative sec x का derivative होता है sec x x into 10x यह हमारा first derivative है अभी मैं हमें prove qosh और sign में करना है तो इसको मैं qosh और sign में change कर लेता हूँ ओके sec क्या होता है one upon qosh और scale है तो यह square हो जाएगा plus sec one upon qosh x into shine x divide by qosh x ओके यहाँ पर भी qosh square है और यहाँ पर qosh x into qosh x कितना हो गया qosh square x तो दोनों के divide में same है तो उपर हम add कर देते हैं dy upon dx equal to क्या होगा one plus sin x divide by qosh square x ओके अभी यह qosh square x है इसको मैं sign में change कर लेता हूँ तो one plus sin x divide by qosh square को क्या लिख सकते हैं one minus sin square x ओके अभी देखें यहाँ पर one का square कर सकते हैं क्योंकि one का square one नहीं होता है कोई फरक नहीं पड़ेगा अभी यहाँ पर मैं एक formula यूज करूँगा a square minus b square equal क्या होता है a minus b into a plus b ओके यह formula यहाँ पर use कर रहे हैं इसको क्या उपर तो same as it is रहेगा one plus sin x और नीचे one minus sin x into one plus shine x ओके देखिए यह और यह same है तो यह cancel हो जाएगा इस से तो हमें dy upon dx की value क्या मिल रही है यहाँ पर one upon one minus sin x ओके अभी हम इसका again derivative कर देते है मालिया यह equation वहना है differentiate with respect to x in equation first ओके तो देखे इसका क्या होगा दी स्केर y upon dx के यह u into v लगा लेते हैं हम यहाँ पर नीचे का square one minus sin x का whole square हो जाएगा यहाँ पर और इसका derivative उपर वाले का derivative तो उपर का one का derivative क्या होगा जीरो 0 into 1 minus sin x ओके और minus derivative इसका divide में divide में क्या है 1 minus sin x उपर वाड़ा as it is और नीचे वाड़े का derivative नीचे क्या है 1 minus sin x तो 1 का होगा derivative 0 और minus sin x का होगा cos x ओके इसको तो थोड़ा अच्छे से ये तो पूरा 0 ही हो गया हमारा और ये 1 minus into minus plus cos x divide by 1 minus sin x का होग स्केर यही हमारा required अंच्वरे हमीं यहीं प्रूफ करना था d square y upon dx square equal to cos x divide by 1 minus sin x का होग स्केर थैंक यू गाईज अगर वीडियो अच्छी लगयो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए कोई